दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं EduBagicha। तो दोस्तों आज हम ज्योग्राफी का एक और इम्पोर्टेंट चैप्टर solar system को लेकर आए हैं। उम्मीद करते हैं कि यह सेशन आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा और इसे भी स्मार्ट तरीकों से हम लोग ट्रिक की सहायता लेते हुए और इसको समझ जाएंगे, जिससे कि एक भी ऑब्जेक्टिव नहीं छूट सकता है। तो चलिए आइए देखते हैं कि ये solar system जो सूर्य है और इसके सभी ग्रह हैं, आखिर ये solar system है क्या, सौर परिवार है क्या। तो सूर्य, उसके सभी ग्रह, क्षुद्रग्रह और उपग्रह, ये सब मिला करके सम्मिलित रूप को क्या कहेंगे, solar system कहेंगे। देखते हैं solar system में सूर्य जो होता है वो उसका केंद्र होता है। क्या होता है? सूर्य ही केंद्र बिंदु होता है, ठीक है। उसके बाद सूर्य क्या है, तो सूर्य के बारे में हम कुछ टॉपिक जानेंगे जिससे कि सूर्य से रिलेटेड जितने भी ऑब्जेक्टिव हैं वो हमसे वंचित ना रह पाए। देखिए यह एक तारा है। सूर्य क्या है? सूर्य एक तारा है। और तारा का तारा होने के लिए तारे तो बहुत सारे हैं, बहुत सारे तारे हैं, असंख्य तारे हैं, लेकिन तारा होने के लिए एक उसमें गुण होना चाहिए। और वो गुण क्या है? तो देखिए तारा होने के लिए क्या होना चाहिए कि सबसे पहले उसका अपना प्रकाश होना चाहिए, उसका अपना प्रकाश होना चाहिए। और दूसरी बात, उसका अपना उष्मा भी होनी चाहिए। यानी वैसे पदार्थ इस प्रकृति में पाए जाने वाले बहुत सारे पदार्थ हैं, लेकिन वैसे पदार्थ जिसमें अपना प्रकाश और अपना उष्मा हो उसको हम तारा बोल सकते हैं। और ये सारी क्राइटेरिया जो है सूर्य के अंदर है, इसलिए सूर्य क्या है, यह एक तारा है। और सूर्य के अंदर जो ऊर्जा का मुख्य स्रोत है वो क्या है, नाभिकीय संलयन अभिक्रिया है। पता होनी चाहिए कि इसमें हाइड्रोजन के दो, दो अणु, हाइड्रोजन के दो अणु मिलकर और एक हीलियम के अणु का निर्माण करते हैं। और यही अभिक्रिया निरंतर चलती रहती है, जिसको हम लोग नाभिकीय संलयन अभिक्रिया कहते हैं। और इसी अभिक्रिया के चलते सूर्य में निरंतर ऊर्जा का समागम होते रहता है। चलिए अब देखते हैं सूर्य से रिलेटेड कुछ और टॉपिक्स हैं, उसको हम लोग देखते हैं। क्या है कि प्रकाश मंडल। अब सूर्य का जो प्रकाश मंडल है, जैसे कहाँ कितना टेम्परेचर होगा, जैसे देखिए सूर्य के केंद्र में कितना टेम्परेचर होगा, सतह का टेम्परेचर क्या होगा, और सौर धब्बे, सूर्य में जगह जगह कुछ धब्बे दिखाई देते हैं जिसको सौर धब्बा या सौर कलंक कहेंगे, वहाँ का टेम्परेचर क्या होगा। आइए समझते हैं। देखिए अगर ये सन है तो सन यहाँ सेंटर है, उसका केंद्र है, तो केंद्र का टेम्परेचर होता है उसका पंद्रह मिलियन, पंद्रह मिलियन डिग्री सेल्सियस। जबकि ये जो है आपको बाहरी आवरण जो दिख रहा है सतह, तो सतह का टेम्परेचर 6000 डिग्री सेल्सियस होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव के रूप में आता है। अभी जस्ट बिहार दरोगा में भी ये आया था कि सूर्य के सतह का टेम्परेचर कितना होता है, ठीक है। अब देखते हैं ये जो सौर के जो धब्बे होते हैं जिसे सौर कलंक कहते हैं, ये सौर कलंक के कितने टेम्परेचर होते हैं, तो इसके होते हैं 1500 डिग्री सेल्सियस। तो इसलिए इजली हम इन तीनों चीज़ों को याद रख लेंगे, सतह का 6000, सौर धब्बे का 1500 और केंद्र का 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस। क्लियर। अब देखिए उसके बाद आता है सौर ज्वाला। सौर ज्वाला क्या है, तो सौर ज्वाला सूर्य से एक आग की गोले, दहकते हुए आग की गोले पृथ्वी की तरफ आती है और इसी घटना को हम क्या कहेंगे, इसी घटना को हम लोग कहते हैं सौर ज्वाला। और वो जो आता है आग का गोला उसको हम अरोरा कहते हैं। क्या कहते हैं, अरोरा कहते हैं। अब देखिए ये अरोरा क्या है। अरोरा जब आती है पृथ्वी के नज़दीक, तो देखिए यहाँ से मान लीजिए कि ये पृथ्वी है, यहाँ पृथ्वी के नज़दीक जब अरोरा आती है तो इसका ये नॉर्थ पोल है यानी उत्तरी ध्रुव, और इधर साउथ पोल है यानी कि दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। तो यहाँ से सौ मान लीजिए ये सूरज है और सूर्य से यहाँ से आती है, तो जब पृथ्वी के करीब आती है तो या तो ये इसके नॉर्थ डायरेक्शन में चली जाती है यानी नॉर्थ ध्रुव के तरफ, और या इसके साउथ पोल की तरफ चली जाती है यानी दक्षिणी ध्रुव की तरफ। तो यहाँ तो दो प्रश्न बनते हैं, जब ऑरोरा नॉर्थ पोल की तरफ जाता है, जब ऑरोरा नॉर्थ पोल की तरफ जाता है, और दूसरी क्वेश्चन वही ऑरोरा जब साउथ पोल की तरफ जाता है। तो यहाँ से दो और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है। जब ये नॉर्थ पोल की तरफ जाता है तो उसे हम लोग नाम देते हैं ऑरोरा बोरियालिस, ऑरोरा बोरियालिस नाम देते हैं उसको। और जब यह ऑरोरा साउथ पोल की तरफ जाता है तो इसको नाम देते हैं ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस, ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस इसको नाम दिया जाता है। अब देखिए यहाँ कंफ्यूजन होता है, हमेशा के लिए याद रखना। अभी तुरंत पढ़े तो याद है कि हाँ नॉर्थ पोल में गया तो ऑरोरा बोरियालिस, साउथ पोल में गया तो ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस, लेकिन हमेशा के लिए याद रखने के लिए हम एक ट्रिक का यूज करेंगे। और ट्रिक क्या है, देखिए क्या है, ध्यान दीजिए। जब हम लोग पृथ्वी को देखते हैं तो इस पृथ्वी के बीचों बीच इक्वेटर है, होता है। अब ये इक्वेटर के ऊपर वाला नॉर्थ पोल और नीचे वाला साउथ पोल हो जाता है। और हमारा ऑस्ट्रेलिया महादेश किस गोलार्ध में है? यहाँ दक्षिणी गोलार्ध में, ऑस्ट्रेलिया यहाँ है।
तो देखिए ऑस्ट्रेलिया दक्षिण की तरफ है, और यहाँ ऑस्ट्रेलिया से ही संबंधित एक नाम है ऑस्ट्रेलिस, ऑस्ट्रेलिस। तो उस ऑस्ट्रेलिया से हम ऑस्ट्रेलिस रिलेट करके याद रखेंगे। उधर ऑस्ट्रेलिया दक्षिणी ध्रुव के तरफ और यहाँ ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस दक्षिणी ध्रुव के तरफ। तो अब देखिए जब ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस हमको कंफर्म हो गया कि वो नहीं, वो दक्षिणी ध्रुव के तरफ है, तो ऑटोमेटिक है कि ऑरोरा बोरियालिस उत्तरी ध्रुव के तरफ है। क्लियर? तो इस तरह से हम इसको याद रखेंगे। नॉर्थ पोल की तरफ जो जाएगा उसको ऑरोरा बोरियालिस और साउथ पोल की तरफ जो जाएगा उसको ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस कहेंगे। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। North pole aurora borealis, south pole aurora australis याद रखने के लिए जब ऑस्ट्रेलिया दक्षिणी गोलार्ध में है यानी साउदर्न हेमिस्फीयर में है, दक्षिणी गोलार्ध में, तो ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया से ही रिलेटेड ये नाम है ऑस्ट्रेलिस, और ऑस्ट्रेलिस भी क्या हो जाएगा, दक्षिणी ध्रुव के तरफ हो जाएगा। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखेंगे हम सूर्य ग्रहण के बारे में। सूर्य से रिलेटेड देखिए मैक्सिमम क्वेश्चन जो है, जो कि परीक्षा में पॉइंट ऑफ व्यू से अगर है देखा जाए तो उसका एक भी हम क्वेश्चन अभी छोड़ने वाले नहीं हैं, तो ध्यान देते रहिए। ये है सूर्य ग्रहण। सूर्य ग्रहण की स्थिति कब उत्पन्न होती है? तो देखिए सूर्य ग्रहण की स्थिति कब उत्पन्न होगी, जब सूर्य, जैसे मान लीजिए सूर्य हो गया और ये हो गया पृथ्वी, सूर्य और पृथ्वी के बीच जब चंद्रमा आ जाती है, चंद्रमा जब उसके बीच में आ जाता है तो क्या होता है, सूर्य ग्रहण होता है। अब ये सूर्य ग्रहण भी दो तरीके के होते हैं। एक सूर्य ग्रहण आंशिक सूर्य ग्रहण कहलाता है, ठीक है। तो आंशिक सूर्य ग्रहण कहलाता है यानी कि इसमें सूर्य का कुछ ही भाग नहीं दिखाई देता है, ठीक है, कुछ ही भाग ढका हुआ होता है, बाकी के भाग दिखाई देते हैं, एक कंडीशन। और दूसरा कंडीशन होता है कि पूर्ण सूर्य ग्रहण। पूर्ण सूर्य ग्रहण यानी संपूर्ण सूर्य पे ग्रहण लगा, लगा होना, ठीक है। तो यहाँ दो देखिए कि दो बातें आ गई, अब दोनों बातों में ऑब्जेक्टिव छिपा हुआ है। देखते हैं यहाँ ये जो आंशिक सूर्य ग्रहण लगा होता है इसको सूर्य किरीट या सूर्य कोरोना कहते हैं। इसको किरीट या कोरोना का नाम दिया जाता है, इसको किरीट या फिर कोरोना का नाम दिया जाता है। और इसमें, इस कंडीशन में एक्स रे उत्पन्न होती है। सूर्य की तरफ से क्या आती है, एक्स रे यानी एक्स किरण आती है, एक्स रे आती है उधर से, जिसके चलते यह मना किया जाता है कि जब सूर्य ग्रहण लगा होता हो तो सूर्य की तरफ नहीं देखना चाहिए, ठीक है।
ये हमारे पूर्वज लोग भी कहते हुए आ रहे हैं। तो अब उसका साइंटिफिक रीजन हम यहाँ जान गए कि क्यों नहीं देखना चाहिए, क्योंकि आँखों पर उसका बैड इफेक्ट पड़ता है एक्सरे का, ठीक है। और ये कब निकलता है? जब सूर्य ग्रहण की स्थिति लगी हुई होती है, तब सूर्य के आंशिक सूर्य ग्रहण में तो सूर्य के बाकी के प्रकाश से क्या होता है, एक्सरे आता है और वो एक्सरे आँखों के लिए बैड होता है, ठीक है, हानिकारक होता है, हार्मफुल होता है, ठीक है। अब देखते हैं इसका दूसरा कारण होता है, दूसरा रीजन इसका है जब पूर्ण सूर्य ग्रहण लगा हो। तो देखिए जब पूर्ण सूर्य ग्रहण लगा होता है तब क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि ये सन है, तो सन का पूर्ण ग्रहण ऐसे मान लीजिए पूरा पूरा लग गया, जैसे ये पूरा अंधकार हो गया। तो जब पूरा अंधकार होगा तब इसके बाहर ओर से प्रकाश निकलेगा, बाहर की ओर तरफ से ये सब प्रकाश निकलेगा और यही प्रकाश कैसे दिखाई देगा, एक रिंग की तरह दिखाई देगा, एक चमकदार रिंग की तरह, रिंग जो अंगूठी होता है ना, वलय, उस तरह से दिखाई देता है और ये काफ़ी चमकीला प्रकाश होता है। अर्थात इसी चीज़ को हम लोग क्या कहेंगे, इसी चीज़ को डायमंड रिंग कहते हैं। इसी चीज़ को क्या कहते हैं, डायमंड रिंग या हीरक वलय भी कहते हैं, हीरक वलय या डायमंड रिंग कहते हैं। अब देखिए क्वेश्चन पूछेगा कि डायमंड रिंग की स्थिति कब उत्पन्न होती है, आंशिक सूर्य ग्रहण में, पूर्ण सूर्य ग्रहण में, या फिर उसका दो ऑप्शन चंद्र ग्रहण वाला दे देगा। तो याद रहे कि हमेशा जब पूर्ण सूर्य ग्रहण की स्थिति होती है तब हमें देखने को मिलता है डायमंड रिंग या हीरक वलय। क्लियर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए जब सूर्य ग्रहण की स्थिति होती है तो मैक्सिमम होता है ना कि कितना देर तक सूर्य ग्रहण, क्या पूरा दिन सूर्य ग्रहण लगा हुआ रह जाएगा? नहीं, उसका भी एक लिमिट टाइम है, ठीक है। मैक्सिमम आठ मिनट तक ही कोई भी सूर्य ग्रहण लगा होता हो सकता है, यानी मैक्सिमम आठ मिनट तक ही सूर्य ग्रहण लगेगा, उसके बाद नहीं लग सकता है। क्यों नहीं लग सकता है उसका रीजन जान लेते हैं, क्योंकि जब हम लोग पहले देखें कि सूर्य, पृथ्वी और चंद्रमा जब तीनों एक ही लाइन में आता है तब ये सूर्य ग्रहण की स्थिति उत्पन्न होती है। तो पृथ्वी भी गतिशील है और चंद्रमा भी गतिशील है अपने अपने पथ पे, तो वो दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर जाते हैं और वो फिर सूर्य ग्रहण खत्म हो जाता है, ठीक है। तो ये मैक्सिमम कितने मिनट के लिए, आठ मिनट के लिए। और आठ मिनट से एक और क्वेश्चन, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? ये जो सूर्य है इसका प्रकाश इस पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है? तो वो भी लगता है आठ मिनट सोलह सेकेंड, या कभी-कभी आठ मिनट बीस सेकेंड भी ऑप्शन में रहता है। अब आठ मिनट सोलह सेकेंड या फिर आठ मिनट बीस सेकेंड। अब इसमें क्या कन्फ्यूजन है, यहाँ देखिए चूँकि पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है परवलयाकार कक्ष में, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, कभी-कभी पृथ्वी सूर्य के नज़दीक होती है और कभी दूर चली जाती है। तो जब दूर चली जाती है तो आठ बीस और नज़दीक होती है तो आठ सोलह। हम लोग अप्रोक्सीमेट वैल्यू याद रखेंगे लगभग आठ मिनट, ठीक है। तो इसके नज़दीक नज़दीक का ही ऑप्शन दिया होता है, उससे पकड़ में आ जाएगा। क्लियर। चलिए अब हम लोग देखेंगे ये जो सूर्य है और पृथ्वी उसका जो परवलयाकार पथ पे उसका चक्कर लगाती है, तो उसमें कहीं-कहीं पृथ्वी कभी दूर चली जाती है, कभी पास आती है। तो दूर जाना और पास आने की घटना को क्या कहेंगे, आइए समझते हैं। देखिए ये सूर्य है, सूर्य है और ये पृथ्वी रही। पृथ्वी अपने परवलयाकार पथ पे ये क्या कर रही है, परिक्रमा कर रही है, ठीक है। तो यहाँ परिक्रमा करने से क्या होगा, अब देखिए पृथ्वी यहाँ है तो सूर्य यहाँ है, तो यहाँ से यहाँ की दूरी मैक्सिमम है, ज़्यादा दूर है। फिर पृथ्वी यहाँ है और ये यहाँ है, तो देखिए यहाँ से यहाँ की दूरी थोड़ा एवरेज है और ये नज़दीक है, ठीक है ना। तो अब इसी को देखेंगे तो जब सूर्य पृथ्वी के नज़दीक होता है, जब सूर्य पृथ्वी के नज़दीक होता है, ठीक है, तो उसको उपसौर कहते हैं। उपसौर, जब पृथ्वी सूर्य के नज़दीक आ जाती है तो उस घटना को हम लोग उपसौर कहते हैं, और जबकि पृथ्वी सूर्य से सब दूर चली जाती है तो उस घटना को हम लोग अपसौर कहते हैं। अब देखिए यहाँ अभी पढ़े तो याद रहे कि अपसौर दूर चली गई तो अपसौर हो गई, और नज़दीक आ गई यानी छोटी दूरी हो गई तो उपसौर हो गया। लंबी दूरी अपसौर, छोटी दूरी उपसौर, लंबी दूरी अपसौर, छोटी दूरी उपसौर। अब इसको याद कैसे रखेंगे, तो इसको याद रखने के लिए हम लोग बेसिक कंसेप्ट लगाएंगे, कॉमन सेंस लगाएंगे। अब देखिए ये कॉमन सेंस कैसे लगता है। अप, इंग्लिश में अप, यू पी, अप माने ऊपर, ऊपर माने बढ़ा हुआ, हुआ होता है ना। तो देखिए अप माने ऊपर बढ़ा हुआ, यानी कि ये दूरी बढ़ा हुआ दूरी है, यानी लंबी दूरी। तो लंबी दूरी अपसौर और छोटी दूरी उपसौर। उपसौर उप, उप जहाँ लग गया समझ जाइए कि छोटा हो गया। जैसे उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति से छोटा हो गया, उप मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री से छोटा हो गया, तो उप लगा बस हो गया यहाँ छोटा। तो यहाँ उपसौर लग गया, यानी उप मने छोटा, तो उपसौर हो गया यहाँ पे जो छोटी दूरी। जब पृथ्वी सूर्य के करीब होती है तो उस समय उसको उपसौर कहेंगे, और जब वही पृथ्वी सूर्य से काफ़ी दूर चली जाती है तो उस घटना को अपसौर कहेंगे। अब देखिए ये उपसौर और अपसौर में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। और एक बात और समझ लीजिए, ये उपसौर और ये अपसौर, उपसौर और अपसौर को मिलाने वाली जो ये रेखा है ना, इस रेखा को एपिसाइड रेखा कहेंगे।
एपिसाइड रेखा कहेंगे। याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछेगा। अपसौर और उपसौर को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा होती है, उसको क्या कहेंगे? एपिसाइड रेखा कहेंगे। क्लियर? अब देखिए इसमें क्या होता है कि अब यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट ये सोचते हैं कि ये जो पृथ्वी सूर्य के काफ़ी करीब आ गई, करीब आ गई तो इसका मतलब यहाँ काफ़ी गर्मी हो गया, ठीक है। और यहाँ पृथ्वी सूर्य से दूर चली गई है, यानी यहाँ पे उतना गर्मी नहीं होगा जितना कि यहाँ होगा। यही है लोगों के दिमाग में, माइंडसेट में यही बैठा है। लेकिन इसका डेट फिक्स है कि कब उपसौर की घटना होती है और कब अपसौर की घटना होती है। आइए देखते हैं। उपसौर की घटना 3 जनवरी को होती है। 3 जनवरी को उपसौर की घटना, जबकि अपसौर की घटना 4 जुलाई को होती है। अब देखिए हो गया, पेंच फंस गया। यहाँ सोचे हैं कि पृथ्वी सूर्य के नज़दीक है यानी गर्मी होगी, तो यहाँ कह रहा है कि 3 जनवरी, क्या 3 जनवरी को गर्मी होती है? नहीं ना। तो क्या हो गया, यहाँ पे कुछ अलग समझना पड़ेगा इसका मतलब। फिर यहाँ देखिए, जब यहाँ पृथ्वी जो है सूर्य से दूर है यानी थोड़ा कम गर्मी पड़ना चाहिए, तो यहाँ दे रहा है डेट 4 जुलाई को। 4 जुलाई यानी भयानक गर्मी पड़ता है यहाँ, उमस वाली गर्मी। तो ये कैसे हो गया? अब देखिए इसको समझने के लिए हम लोग थोड़ा सा ग्लोब को देखेंगे। पृथ्वी क्या है, <clears throat> चलिए इसी शेप का एक बना रहे हैं। यहाँ सूर्य है, पृथ्वी अपने अक्ष पे साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, झुकी हुई है ना। तो चलिए यहाँ पृथ्वी है, अगर ये मान लीजिए थोड़ा झुकी हुई है यानी इस डायरेक्शन में है, ऐसे झुका हुआ है, और यहीं नाचते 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 ऐसे आई और जब यहाँ पहुँची है तो भी इसी डायरेक्शन में झुकी हुई है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए हम एक और चीज़ जानते हैं, क्या जानते हैं कि हमारा भारत, हम अभी भारत में है ना, भारत में ना हम 3 जनवरी और 4 जुलाई को ठंडी और गर्मी महसूस करते हैं। तो भारत की स्थिति ग्लोब में कहाँ है? तो जब ग्लोब हम देखेंगे तो ग्लोब में ये जो इक्वेटर हो गया, तो हमारा इंडिया यहाँ पे है, ठीक है, यानी कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है, उत्तरी गोलार्ध में है, ठीक है। तो उत्तरी गोलार्ध में यानी यहाँ जब पृथ्वी झुकी हुई है तो देखिए यहाँ से अगर इसको ऐसे कीजिए और यहाँ इसको ऐसे कीजिए, ठीक है, गोलार्ध बनाइए। अब पृथ्वी कहाँ है हमारा? यहाँ है, यानी हमारा इंडिया यहाँ है, और यहाँ हमारा इंडिया कहाँ है? यहाँ है। थोड़ा बड़ा फिगर बनाना है, चलिए यहाँ पृथ्वी आ गई, इस तरह से झुकी हुई है, ऐसे है, यहाँ इंडिया है और इस तरह से झुकी हुई है यहाँ पे और हमारा इंडिया यहाँ है, ठीक है। और यहीं चक्कर लगाते लगाते यहाँ पहुँची। अब सूर्य यहाँ है। अब जरा देखिएगा, सूर्य से यहाँ भारत पर डायरेक्ट फोकस पड़ रहा है कि नहीं? देखिए तो डायरेक्ट फोकस, तो जब डायरेक्ट फोकस पड़ेगा तो क्या होगा, गर्मी ज़्यादा होगी। तो देखिए यहाँ से सूर्य का डायरेक्ट फोकस पड़ रहा है, जिसको अपसौर कहेंगे, इसलिए 4 जुलाई को है ये कि सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ती है। क्लियर। अब यहाँ देखिए, यहाँ सूर्य से डायरेक्ट फोकस कहाँ आएगा, इस हेमिस्फीयर यानी कि साउथ डायरेक्शन में आएगा, और यहाँ से तिरछा पड़ेगा प्रकाश। तो जब प्रकाश की स्थिति तिरछा होती है तो गर्मी वहाँ क्या होती है, ऑटोमेटिक कम हो जाती है। तो यहाँ गर्मी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और वही है हमारा उपसौर यानी कि 3 जनवरी। क्लियर, इतना क्लियर हो गया। अब देखते हैं, अब हमको देखना है सूर्य के बारे में। लगभग लगभग हम लोग सारे चीज़ों को देख लिए, इसमें एक भी ऑब्जेक्टिव अब छूटने वाला नहीं है। अब देखते हैं कि ये अब आठों ग्रह के बारे में, ये क्षुद्र ग्रह वगैरह उल्का पिंड उल्का के बारे में जानेंगे, ठीक है। तो आइए इसको इसके बारे में जानते हैं। अब इसको जानने के लिए सबसे पहले हमको ये आठों ग्रह का नाम याद होना चाहिए, और वो भी सीक्वेंस से, ठीक है, सीरियल वाइज। अब बहुत लोगों को यहाँ पे दिक्कत होता है, बहुत लोग कहते हैं कि ये कैसे याद होगा। अरे कैसे, आठ ही तो है। देखिए ये हो गया बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, चार इधर और चार इधर। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। आप लोग इसको 8-10 बार कहिए ना, याद हो जाता है। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये याद हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं इसको एक ट्रिक से हम इसमें का सारा ऑब्जेक्टिव निकाल देते हैं। एक ही ट्रिक में, एक ही लाइन में सभी आठों ग्रह के जितने सारे ऑब्जेक्टिव है सब आ जाएंगे। देखिए, हम हैं नीले, पति है पीले, शुक्र बहन चमकीली है, शनि है काला, लाल है मंगल, और अरुण पर हरियाली है। अब देखिए यहाँ क्या, हम यानी हम रहते कहाँ हैं, हम लोग पृथ्वी पर रहते हैं। यानी पृथ्वी कह रही है कि हम हैं नीले, यानी पृथ्वी किस कलर का, नीला। पति, पति माने बृहस्पति, पति है पीले, शुक्र बहन चमकीली है। यहाँ ध्यान दीजिएगा, शुक्र के साथ दो कंडीशन है। शुक्र बहन, शुक्र क्या है, बहन है, और दूसरी बात क्या है, चमकीली है। अब इसको हम लोग समझेंगे बारी बारी से। शनि है काला, शनि किस कलर का है, काला। लाल है मंगल, मंगल है लाल, और अरुण पर हरियाली यानी हरा है। अरुण कैसा है, हरा है। अब देखिए इसी में सब आ गया।
बुध है तो बुध के बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं कि सबसे छोटा ग्रह बुध होगा। सबसे छोटा ग्रह बुध, सबसे छोटा ग्रह कौन सा हो गया? बुध। ठीक है, अब देखिए शुक्र के बारे में आइए, दूसरा नंबर में शुक्र है, शुक्र के बारे में देखते हैं। शुक्र बहन चमकीली है, यानी पृथ्वी की जुड़वा बहन कहते हैं शुक्र को। शुक्र को क्या कहते हैं? जुड़वा बहन। जुड़वा बहन या भगनी भी इसको कहा जाता है पृथ्वी की, क्योंकि ये आकार में और घनत्व में लगभग लगभग बराबर है पृथ्वी के, तो जुड़वा बहन। और, और भी एक बात है, चमकीला ग्रह, सबसे चमकीला ग्रह कौन सा होगा? तो वो भी हो जाएगा शुक्र, कोई दिक्कत नहीं। एक और क्वेश्चन है शुक्र के साथ, गर्म ग्रह, सबसे गर्म ग्रह। तो अब कहिएगा कि गर्म ग्रह कैसे शुक्र होगा जबकि बुध काफी नजदीक है सूर्य के, तो बुध न ज्यादा हीट होना चाहिए। ठीक है, आपकी बात सही है, लेकिन शुक्र के पास काफी ज्यादा, अ, कार्बन डाइऑक्साइड है, तो कार्बन डाइऑक्साइड तो वैसे ही गर्म, गर्म गैस है, और वो सूर्य, सूर्य के, अ, प्रकाश को और भी एब्जॉर्ब करके और भी ज़्यादा गर्म हो जाता है, तो सबसे गर्म हो जाता है शुक्र। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। पृथ्वी की बात करें तो पृथ्वी को नीला ग्रह कहेंगे, कहेंगे ना जी, पृथ्वी को नीला ग्रह कहेंगे। चलिए, तो नीला ग्रह कौन सा हो गया? पृथ्वी। नीला ग्रह पृथ्वी हो गई जिस पे हम लोग रहते हैं। चलिए, मंगल लाल ग्रह, मंगल को लाल ग्रह कहेंगे। भोर का तारा, भोर का तारा भी मंगल को कहते हैं। मंगल को क्या कहते हैं? भोर का तारा। लाल ग्रह और भोर का तारा मंगल हो गया। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे एक लेयर है जिसमें उल्का और उल्का उल्का होता है सब। आगे देखते हैं बृहस्पति। बृहस्पति सबसे बड़ा ग्रह, आकार में भी देखिए, फिगर में भी सबसे बड़ा दिख रहा है, सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति। अच्छा, उसके बाद ये पीला रंग का, शनि काला रंग का होता है और अरुण हरा रंग का। ठीक है, इतना तक क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा चलिए, लेटा हुआ ग्रह किसे कहेंगे? आता है क्वेश्चन, लेटा हुआ ग्रह यही वरुण होता है। ये क्या है? लेटा हुआ ग्रह यानी सोया हुआ ग्रह, सोया हुआ या लेटा हुआ ग्रह वरुण होता है। क्लियर, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, अब लगभग लगभग हम, अ, सूर्य से संबंधित सारे चीज़ों को पढ़ लिए, ग्रह के बारे में भी लगभग लगभग पढ़ ही लिए। अब ग्रह में कुछ कुछ चीज़ें बाकी हैं कि इसके, अ, जैसे शुक्र के, बुध और शुक्र को क्या होता है, पृथ्वी का जैसे एकमात्र चंद्रमा उपग्रह होता है, उपग्रह के बारे में भी थोड़ा पढ़ लेते हैं, उपग्रह होता है। उसके बाद बुध शुक्र का होता ही नहीं है। शनि, ये आपको मंगल का होता है, फोमोस और डीमोस नामक दो तरह के उपग्रह होते हैं इसके। तो उपग्रह के बारे में थोड़ा सा विस्तृत जानकारी हम एक बार पृथ्वी चैप्टर जब लेके आएंगे, सिर्फ पृथ्वी, तो उसमें पृथ्वी को देखेंगे, उसके परिक्रमण, घूर्णन गति, दैनिक गति, वार्षिक गति, उसमें आपको लीप ईयर कैसे तीन सौ पैंसठ दिन से तीन सौ छियासठ दिन कैसे हो जाता है, वो सारी चीज़ें देखेंगे और इस सब चीज़ों को देखेंगे। नहीं तो सब अगर एक ही एक ही वीडियो में देखें तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों को और एंजॉय करके पढ़िए। धन्यवाद।